अब वैसे सोचा तो मैंने ये था कि जो पहली वीडियो बनाऊंगा WWE की इतने ब्रेक के बाद उसको बड़े अच्छे तरीके से, खुश तरीके से बनाऊंगा, लेकिन लाइफ में ऐसा सब कुछ होते रहता है। Roman Reigns के फादर सीका एनवाई, आपको पता है वाइल्ड समोअन्स इनकी टैग टीम हुआ करती थी, तो इनको इनके बारे में हमको ये सैड न्यूज़ पता चली कि अब ये इस दुनिया में नहीं रहे हैं। मतलब इसके बाद पूरे सोशल मीडिया पे WWE के सारे अकाउंट्स पे यही सारी चीज़ हमको दिख रही है। इवन Roman Reigns ने खुद भी, क्योंकि उनके फादर हैं वो, तो उस पर रिएक्ट किया और अपने ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट किया। ये वाला ट्वीट आप देख सकते हो जहाँ पे वो अपनी फादर की लेगेसी को, उनका कितना इंपॉर्टेंट रोल रहा है उनके करियर में, या फिर जो भी WWE में वो चीज़ें कर पाए हैं, जो मतलब जो भी मतलब एक फादर का जो रोल रहता है अपने सन की लाइफ में, वो सब वो लिखते हैं यहाँ पे। और साथ में वो अपने अपने फैंस के बारे में भी बोलते हैं कि जो सपोर्ट इस हार्ड टाइम में वो दिखा रहे हैं। साथ में Roman Reigns की लास्ट वाली चीज़ मुझे, मुझे बहुत सही लगी, उन्होंने लिखा rest in power dad, we love you. तो भाई अब मतलब फादर तो फादर ही होते हैं। अब आपको याद भी होगा Roman Reigns के अभी से काफ़ी साल पहले उनके जो सगे भाई भाई थे उनकी भी डेथ हुई थी। तो उन मतलब Roman Reigns की लाइफ में बहुत सारी चीज़ें ऐसी पहले भी हुई हैं जिससे उन्होंने फाइट बैक करी, ल्यूकीमिया वाली चीज़ हमको पता है। तो अब फादर तो भाई फादर होता है, ऐसे हमको सुनने में लगता है कि चलो ठीक है हो गया, लेकिन जिसके फादर है वो वही उसको फील कर सकता है। तो rest in peace to Sika Anoa'i. और भाई बड़ा बेकार तरीके से शुरू हो रहा है आज मामला, बट जो भी है भाई लाइफ में ऐसे ही होता रहता है। बट यस, हमको पता है Roman Reigns स्ट्रॉन्ग है, वो फाइट बैक कर लेंगे और बस उनके उनको वापस देखने का भी इंतजार है। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका वॉइस ऑफ रेसलिंग के एक और नए एपिसोड में। मुझे नहीं पता ये एपिसोड का कौन सा नंबर है क्योंकि कुछ याद नहीं लास्ट टाइम क्या था, लेकिन शुरुआत कर लेते हैं बस इसकी। सबसे पहले मंडे नाइट रॉ की जो व्यूअरशिप आई भाई, जो कल वाली रॉ थी, अब वो वाला रिव्यू तो चेतन नहीं किया था, लेकिन मैंने पूरे पूरे शो मैंने सारे कैचअप कर लिए हैं, क्या सब कुछ हुआ कल के दिन में बैठ के, तो मेरे को सब पता चल गया क्या क्या हुआ है। तो जो रॉ की व्यूअरशिप आई है वो हाईएस्ट है ये रेसलमेनिया, ये रॉ आफ्टर रेसलमेनिया के बाद से, और ये है 1.8 मिलियन। अब मैं सोच रहा हूँ कि रॉ में वो जो इतने सारे जो WWE ने अभी अंकल हाउडी वाली चीज़ करी, उसके बाद जो लिव मॉर्गन और डोमिनिक की स्टोरी है, क्या इससे फ़ायदा हो रहा है? और अगर स्मैकडाउन की बात करें भाई तो वो तो अलग ही चल रहे हैं, उनके 2.3 मिलियन नंबर्स आए हैं स्मैकडाउन के। ये वही वाली स्मैकडाउन है अभी जहाँ पे ड्रू मैकेंटायर ने वो कांड कर दिया था सीएम पंक के साथ कि मतलब पता ही है आपको क्या किया उन्होंने, जाकर उनके उनको बिल्कुल तहस नहस कर दिया, पता नहीं सीएम पंक का क्या स्टेटस है, वो बड़ा कंफ्यूजिंग सा चल रहा है। तो उसमें भी जो नंबर्स है वो काफ़ी ज़्यादा आए हैं। तो अब जैसा हम बोलते हैं कि WWE प्रॉफिट में चल रही है, लेकिन अब अगर टीवी नंबर्स भी देखें तो वो भी दोबारा से ऊपर आने शुरू हो गए। और अभी टीवी नंबर्स के बारे में, टीवी डील्स के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें मेरे पास आपको बताने के लिए, आज बहुत टाइम बाद वीडियो बना रहा हूँ, तो सब कुछ ही है बस अब इस वीडियो में। सबसे पहले तो मैं आपको एक फैंटेसी बुकिंग बताऊँ या फिर क्या बताऊँ, ये किसी ने एक ट्वीट किया, किंग रायबर्न, यही पढ़ेंगे इसको, या फाइनल बॉस रॉक करके इनका यूजर नेम है। ये ये ऐसे टी ये ऐसे क्या ऐसे स्पेकुलेट कर रहे हैं कि जब AJ Lee Drew McIntyre को धक्का देगी जब Drew McIntyre Money in the Bank का ब्रीफ केस जीतने वाला होगा। अभी आपको पता है वो जो ब्रे, जो ब्रेसलेट है वो लेके चले गए ड्रू मैकेंटायर सीएम पंक का, जिसमें उनके डॉग का नेम है, उनकी वाइफ का है। तो क्या पता AJ Styles sorry AJ Lee का जो रोल है वो होगा अब इस स्टोरी लाइन के अंदर, और एजे ली इस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू में वापस आने वाली है। तो ये तो बहुत ही वाइल्ड चीज़ हो जाएगी, क्योंकि जिस तरीके से ड्रू मैकेंटायर इसको पर्सनल बना रहे हैं, ऐसा हो भी सकता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एक्चुअल में ये स्टोरी लाइन का कर ले यूज़। और अगर स्टोरी बढ़िया हो रही है तो मुझे लगता नहीं एजे ली को भी कोई प्रॉब्लम होगी। वैसे उन्होंने बोला है कि वो रेसलिंग से थोड़ा सा दूर ही हैं, बट भाई पति की स्टोरी लाइन है तो शायद फिर उनका रोल हो सकता है। कल मंडे नाइट रॉ में मिज ने कमेंट्री करी थी, पैट मैकेफी कहाँ गायब थे, तो उनके बारे में हमको ये पता चला, ये ये कोई स्टोरी लाइन नहीं है, ये एक्चुअल में कुछ प्रॉब्लम हुई थी पैट मैकेफी के साथ में कि उनकी कोई फैमिली इमरजेंसी हो गई थी, इसकी वजह से फिर उनको जाना पड़ गया। अभी एग्जैक्टली वो नहीं पता कि वो क्या था, लेकिन उस वजह से पैट मैकेफी को जाना पड़ा। और मिज को सैल्यूट देना पड़ेगा भाई कि मतलब वो उनका रोल क्या है, उनका रोल तो रेसलिंग करना है, लेकिन जब उनको उस रोल में भी डाला तो उन्होंने उसको कितने अच्छे तरीके से निभाया। और उसके बाद जब आर ट्रुथ ने लिव मॉर्गन के साथ जाके वो सेटिंग कर ली तो उनको फिर मैच भी करना पड़ गया, फिर वो टाइटल भी हार गए। तो मिस के लिए तो फिर वो नाइट जो है पैट मैकेफी के जाने की वजह से थोड़ी सी और बेकार हो गई। क्या हम मान सकते हैं कि जे ऊसो जो है ऑलरेडी टीज कर रहे हैं कि भाई मेरा भाई बहुत जल्दी आने वाला है, हम दोनों साथ में आने वाले हैं? तो एक्जेवियर वुड्स ने ट्वीट किया, क्योंकि आपको पता है ऊसोस का एक ही अकाउंट है, जे ऊसो और जिमी ऊसो का ऊसोस के नाम से अकाउंट है। तो जेवियर वुड्स पूछते हैं कि तुम्हें तुम्हारा ट्विटर अकाउंट मिलेगा एनी टाइम सून, तो उन्होंने उस पर नो जवाब दिया। अब नो जवाब देने का तो यही मतलब है, सिंपल सा। और उसके बाद उन्होंने उसको डिलीट भी कर दिया, क्योंकि उनको रियलाइज हो गया कि शायद ये मैं तो गिव अवे कर रहा हूँ कि हम दोनों भाई बहुत जल्दी शायद फिर से एक साथ आने वाले हैं। क्योंकि आपको पता है जो ब्लड लाइन की स्टोरी है, अब उसमें एक तरफ जो बैड ब्लड लाइन है Jacob Fatu के आने के बाद वो भी फॉर्म हो रही है, तो अब जो ये Roman Reigns वाली या फिर जो पॉजिटिव वाली ब्लड लाइन है वो भी होगी जब जिमी ऊसो जे ऊसो साथ में आ जाएंगे। तो शायद यहाँ से इसको आप एक हिंट मान सकते हो। सेथ रॉलिंस का वापस आना शॉकिंग था, मतलब मैंने भी अभी जब देखा, मुझे मतलब जब सेथ रॉलिंस रेसलमेनिया के बाद से गायब हुए, मुझे लग रहा था कि शायद उनका ब्रेक लंबा हो सकता है। मैंने रिपोर्ट्स भी सुनी थी कि 2024 में हो सकता आए ही ना, लेकिन सेथ रॉलिंस तो ऐसा लग रहा है कि बस चलते फिरते घूमते फिरते आ गए। तो उनसे खुद पूछा कि भाई तुम्हें कब पता चला कि तुम वापस आने वाले हो या फिर कब ये डिसाइड हुआ? तो उन्होंने बोला कि Money in the Bank show था, डेमियन प्रीस्ट को अपोनेंट चाहिए था, मुझे अपॉर्चुनिटी लगी तो फिर मैं वापस आ गया। तो बस इतना सिंपल सा ये है। अब इंटरेस्टिंग तो ये है कि सेथ रॉलिंस को इन्होंने वापस ला के फिर से वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के मैच में डाल दिया। तो क्या इसका मतलब मतलब सेथ रॉलिंस हारेंगे, मतलब क्या वो चैंपियनशिप के लिए मौका मिल रहा है तो वो जीतेंगे या फिर नहीं? ये भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, क्योंकि मैं ये तो मान सकता हूँ कि ये जो डेमियन प्रीस्ट को जैसा इन्होंने इतने टाइम तक चैंपियनशिप दे दी है, शुरू में जो ऐसा लग रहा था डेमियन प्रीस्ट को देख के कि भाई अरे ये तो बस ऐसे ही चैंपियन बन गया, वैसा अब लग नहीं रहा देख के। अब ऐसा एक्चुअल में लग रहा है कि हाँ भाई इस बंदे के ऊपर टाइटल रखा है तो ये थोड़ी सी चैंपियन वाली फील दे रहा है। तो क्या सेथ रॉलिंस के सामने वो स्टिल खड़े हो पाएंगे? वो हमको आंसर वैसे मनी इन द बैंक से मिल ही जाएगा।
वाइट सिक्स के बारे में आपको एक चीज़ बताता हूँ, और इनका ना एक डेडिकेटेड अकाउंट भी है ट्विटर के ऊपर। इसकी जो इन्होंने जो ज्वाइन डेट है वो जून 2024 के, यानी अभी इसको बनाया गया है। तो ये ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है वाइट सिक्स का। मतलब ऐसा कुछ बहुत अलग नहीं है बताने के लिए कि मैं कुछ बहुत अलग सा बता रहा हूँ। मतलब कहने का मतलब ये है कि वाइट सिक्स के नाम से भी डब्ल्यू डब्ल्यू ने ट्विटर पे अकाउंट बना दिया है, और शायद हमको, क्योंकि ये तो वैसे ही बहुत क्रिप्टिक लोग हैं, तो इनकी जो बहुत सारी एक्टिविटी है हमको इस ट्विटर अकाउंट से भी पता चल सकती है। Jacob Fatu का स्मैकडाउन में आना, एकदम से प्रकट हो जाना, वो कैसे हुआ था उसकी बिहाइंड the scene किसी ने वीडियो निकाल ली है, और यहाँ पे आप देख सकते हो इस वीडियो के अंदर ये जब मैच शुरू होने वाला है, I guess उससे पहले की ये वीडियो है जब Jacob Fatu को सिक्योरिटी के साथ मिल के ऐसे छुपा के लेके जा रहे हैं, और उस टाइम पर उनको वहाँ पर प्लान कर दे कि भैया जब तुम्हारा मौका आए तब उस टाइम पे आके तुम जो है अपना कहर बरपा देना। और उसके बाद Jacob Fatu को जिस जो मतलब मैं कहूँगा कि जे, Jacob Fatu की जो प्रेजेंटेशन है वो सबसे बढ़िया हुई है। जैसे अगर टामा टोंगा की बात करो, टोंगा लोआ की बात करो, तो इनसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ये दिखा रहे हैं Jacob Fatu को। तो इससे ये भी चीज़ क्लियर है कि जब डब्ल्यू डब्ल्यू किसी एक बंदे में खुद इन्वेस्टेड है तो इसका मतलब कि उसके साथ तगड़ी चीज़ें होंगी। और Jacob Fatu का जो फर्स्ट इंप्रेशन है वो तो बहुत अच्छा है। अभी ब्लड लाइन के बारे में आपको मैं बताया था कि जो अगली स्मैकडाउन होने वाली मेडिसन स्क्वायर गार्डन से, वहाँ पर ब्लड लाइन की एक्नॉलेजमेंट सेरेमनी होने वाली है। अब जब मैं ये सुन रहा हूँ कि ब्लड लाइन की एक्नॉलेजमेंट सेरेमनी होगी तो मेरे दिमाग के फिर से जो घोड़े हैं वो दौड़ रहे हैं सोचने में कि अब यहाँ पे कौन सा सरप्राइज एलिमेंट डालने वाले हैं, क्योंकि जब इसको ऐसा अलग से प्रेजेंट करके दिखा रहे हैं तो शायद यहाँ पे कुछ हो सकता है। और वैसे भी अगर Roman Reigns की बात करें तो रिसेंटली जितना मुझे पता लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि जो Roman Reigns का रिटर्न है वो शायद डब्ल्यू डब्ल्यू डिले ना करे, उसको डब्ल्यू डब्ल्यू जल्दी करने वाली है। वो ऐसा लग रहा है किसी भी पॉइंट पे हो सकता है, ऐसा ऐसी फील हो रही है। ऐसे ये तो नहीं कह सकते कि किसी बहुत ही स्ट्रॉन्ग सोर्स ने बोला है, लेकिन जिस तरीके से अगर आप रेसलमेनिया के बाद के टाइम में देखो, अचानक से सुपरस्टार्स का ब्लड लाइन का एकदम से आना, ज्वाइन करना, वो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि ये Roman Reigns के जो रिटर्न है उसको परफेक्टली सेटअप कर रहा है। तो इस सेगमेंट में तो नहीं बोला, लेकिन यस ऐसा हो सकता है कि बहुत जल्दी Roman Reigns का जो है वो रिटर्न हो जाए। अभी रेसलमेनिया की डॉक्यूमेंट्री की बात कर लेते हैं भाई। मैं 12-13 दिन का ब्रेक लेके मैं भी वापस आ गया, लेकिन अब तक रेसलमेनिया की डॉक्यूमेंट्री नहीं आई। मैंने भी देखा कि आई या नहीं आई मेरे इतने टाइम के गैप में। तो अब डब्ल्यू डब्ल्यू ने फाइनली इसके बारे में कुछ बोल दिया है और बोला यह है कि जो 3 जुलाई होने वाला है वहाँ पर ही रेसलमेनिया की डॉक्यूमेंट्री आएगी। और मैं जैसा कह रहा था ना कि ये डॉक्यूमेंट्री बहुत कुछ अलग होने वाली है, बहुत कुछ अलग है, क्योंकि इस डॉक्यूमेंट जो मैंने इसका ट्रेलर देखा उससे मुझे पता चला कि जो रेसलमेनिया के टाइम में भसड़ नहीं मची थी कि भाई कोडी रोड्स पहले था फिर नहीं था, फिर रॉक आया, फिर ये हुआ, फिर ऐसा हुआ, तो वो जो केओटिक वाइल्ड चीज़ें हो रही थी वो सब हमको बिहाइंड the scene इस पूरी रेसलमेनिया का पता चलने वाला है इस रेसलमेनिया की डॉक्यूमेंट्री में। और यहाँ पर sit down interview kind of भी है रॉक का, Roman Reigns का, ये आराम से बैठ के बात कर रहे हैं कि उस टाइम पे क्या चल रहा था, कैसे चल रहा था। तो इसका मतलब कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने इंतज़ार करवाया है, तो शायद वो इंतज़ार करना वर्थ होगा हमारा, क्योंकि बिहाइंड the scene जब चीज़ें पता चलती है तो वो हमेशा इंटरेस्टिंग होती है। तो बस अब 3 जुलाई का वेट करो, अब तो फाइनल डेट डब्ल्यू डब्ल्यू अब तो फाइनल डेट डब्ल्यू डब्ल्यू ने दे दी है, तो मतलब उस टाइम पे वो जो है आ जाएगा। ट्रिपल एच ने एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट करी, वैसे तो ये 2-3 दिन पहले की बात है, लेकिन जो इंडियाना इंडियाना पुलिस इंडियाना पुलिस है वहाँ पे भाई डब्ल्यू डब्ल्यू अपने सारे के सारे शो करने वाली है, रेसलमेनिया भी, रॉयल रंबल भी और समर स्लैम भी। रॉयल रंबल तो उन्होंने ऑलरेडी अनाउंस कर दिया कि एक फरवरी को होगी नेक्स्ट ईयर की रॉयल रंबल। ऐसा I think पहली बार हो रहा है कि रॉयल की जनवरी में रॉयल रंबल नहीं हो रही, फरवरी में हो रही है। और ऊपर से जो समर स्लैम और रेसलमेनिया उसके इन्होंने ईयर तो नहीं बताया कि कब होगा, लेकिन ये बता दिया कि जब भी होगा दोनों नाइट्स का होगा। तो समर स्लैम भी टू नाइट्स की और रेसलमेनिया भी टू नाइट्स की। और वैसे भी उनको पता चल गया कि डब्ल्यू डब्ल्यू ऑलरेडी अभी एक समर स्लैम तो ऑलरेडी टू नाइट्स का अनाउंस कर ही चुकी है, तो ये समर स्लैम को भी एक बड़े इवेंट की तरह देख रहे हैं। तो मतलब कि अब डब्ल्यू डब्ल्यू का ये बढ़िया चल रहा है मामला, मतलब कि बड़े शोज़ को और बड़ा दिखाने का। और जो मीडियम लेवल वाले पीपीवीज हैं उनको भी फिर क्या कर रहे हैं स्पेशल करने के लिए कि बाहर जाके ही वो उसको करवा देते ताकि फैंस की जो एक्साइटमेंट है फिर वो और ज़्यादा बढ़ जाए। डेव मेल्टजर का समर स्लैम के Main Event के बारे में कुछ कहना है। अब मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ, या आप अपने ऊपर छोड़ सकते हो कि आप इसको किस तरीके से ले रहे हो। कोडी रोड्स और सोलो सिकोवा ये वाला मैच होगा समर स्लैम का Main Event. और अगेन मैंने भी थोड़ी देर पहले बोला Roman Reigns का रिटर्न, मुझे तो ये भी लग रहा है कि फिर ये जो ऐसा है ये तो एग्जैक्टली ऐसा लग रहा है कि Roman Reigns की जो चैंपियनशिप है वो कोडी रोड्स के पास है, लेकिन सोलो सिकोवा कोडी रोड्स को चैंपियनशिप के लिए चैलेंज कर रहा है। अब Roman Reigns को इससे प्रॉब्लम होगी, already bad bloodline form हो चुकी है, तो Roman Reigns यहाँ पे आके परफेक्टली सेंस बनाएंगे कि समर स्लैम में अपना रिटर्न करेंगे। तो भाई मतलब अब सारे एंगल्स आप यहाँ से लगा सकते हो। वही है कि इतनी सारी पॉसिबिलिटी है, डब्ल्यू डब्ल्यू किसी एक भी चीज़ को चुनेगी तो ऐसा लगेगा कि वही परफेक्ट प्लान था डब्ल्यू डब्ल्यू का, क्योंकि इसको तो डब्ल्यू डब्ल्यू मुझे लगता नहीं किसी भी तरीके से मैसअप करने वाली है, क्योंकि इतनी सारी अच्छी अच्छी पॉसिबिलिटीज़ है कि उनमें से एक बेकार पॉसिबिलिटी या बेकार आइडिया पिक कर पाना ही मुश्किल हो जाएगा डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए। तो जो भी होगा जैसे भी होगा बढ़िया है। बट डेव मेल्टजर का कहना है कि कोडी रोड्स और सोलो सिकोवा का match W W currently plan कर रही है समर स्लैम के Main Event के लिए। ट्रिपल एच ने रिसेंटली भाई पैट मैकेफी के शो पर एक ऐसी बात बोली, आप बोलोगे यार ये क्या बता रहे हो हमें, हम तो अभी जो चल रहा है टेलीविजन पे वही नहीं हजम कर पा रहे, इतना कुछ हमको दिखा दोगे। तो उन्होंने बोला, सबसे अलग अलग बोला उन्होंने वायट सिक्स के बारे में और ब्लड लाइन के बारे में। बोलते हैं कि अभी जो स्टोरी लाइन टेल होनी है, जो लोगों का इसमें इन्वॉल्व होना बाकी है, अलग अलग ब्लड लाइन और वायट सिक्स, जब ये दोनों एक दूसरे के आमने सामने या एक साथ आएंगे, मतलब वही उन्होंने बोला एक दूसरे के अगेंस्ट में, तो वो और मस्त होगा। मतलब ट्रिपल एच ने ऑलरेडी यहाँ से टीज कर दिया कि इन फ्यूचर में एक्सपेक्ट कर सकते हैं Wyatt Sicks versus the Bloodline. और ये किस ब्लड लाइन की बात हो रही है मुझे नहीं पता कि ये मतलब ब्लड लाइन तो एक पूरी वैसे ब्लड लाइन ही है, हम हम अपने दिमाग में लेके चल रहे हैं कि गुड ब्लड लाइन और बैड ब्लड लाइन, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू तो ब्लड लाइन को ब्लड लाइन ही देखती है। जैसे सोलो सिकोवा भी आते हैं तो ब्लड लाइन के साथ ही आते हैं, तो है तो वो पूरी एक ब्लड लाइन ही हो सकता है इवेंचुअली जाके सब एक साथ हो जाएं, फिर उसके बाद ये वाइट वाइट सिक्स वाली चीज़ हो सकती है। तो ट्रिपल एच ने ऑलरेडी इस चीज़ को बता दिया है, तो एक्साइटमेंट तो अभी मतलब अभी अभी से इस चीज़ की है कि मतलब ये तो फिट नहीं हो रहा कि वाइट सिक्स बड़े अजीब से कैरेक्टर ये अलग से, लेकिन ये दोनों साथ में आके स्टोरी कुक करेंगे तो फिर सोचो क्या धमाके हो सकते हैं। Triple A promotion triple mania का जो इवेंट है वहां पर जिंदर महल कंपीट करने वाले हैं सतनाम सिंह के साथ टैग टीम मैच में। तो वहाँ पर ही I think ये triple A world tag team championship का मैच है। तो जिंदर और सतनाम जो है ये दोनों एक साथ टैग टीम में होने वाले हैं, तो एक टैग टीम मैच होगा। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि सतनाम और जो जिंदर है दोनों के आपको पता है इंडिया से रिलेशन है, तो फिर ऐसे में दोनों साथ में है। और जितना मैं सही हूँ, शायद मैं अपडेटेड हूँ कि सतनाम ऑल एलीट रेसलिंग के सुपरस्टार हैं, लेकिन आपको पता है वो जो है थोड़ा सा ज़्यादा फ्रीडम देते हैं बाकी शोज़ पे जाके भी कम्पीट करने की। तो ये दोनों जो इंडियन हेरिटेज को कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो उस तरीके से शायद ये इसको दिखा सकते हैं। तो ये बड़ा अच्छा लगा मुझे। जिंदर के बारे में वैसे देखें तो जब से रिलीज़ हुए हैं कुछ ऐसा बहुत खास हुआ नहीं है, लेकिन वही है, जिंदर पहले भी कर चुके हैं वो कारनामा डब्ल्यू डब्ल्यू से जाके वापस आने का, तो शायद वो उसको दोबारा से करते हैं। और आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी तो भाई कुछ ऐसी आप बोलोगे भाई क्या बता दिया मैं, ये पैट मैकेफी के शो पर आकर ही ट्रिपल एच ने बोला, और ट्रिपल एच ये बोलते हैं कि जो नेटफ्लिक्स है वो कम्प्लीटली डिफरेंट एनिमल है। सोचो अभी जो स्मैकडाउन है वो फॉक्स के ऊपर है और यूएसए नेटवर्क के ऊपर रॉ है, तो उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट करंटली चल रहा है, उसके बावजूद ये बोल दिया कि कई बार हमको चीज़ें सेंसर करनी पड़ती है, हमको चीज़ों को ब्लैक स्क्रीन करना पड़ता है। हम बहुत मतलब ट्रिपल एच ने खुद ऐसा बोला कि वो खुद कंट्रोल में होते हुए भी चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर पाते, लेकिन एक बार जब चीज़ें नेटफ्लिक्स के ऊपर जाएंगी तो तुमको कुछ बहुत ही डिफरेंट चीज़ें दिखेंगी। ये वही, ये वही बात है जो फैंस बोलते हैं कि एटीट्यूड एरा को वापस लेकर आओ। और साथ में उन्होंने क्या बोला भाई, ये हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उन्होंने बोला कि नेटफ्लिक्स पे आते ही हम 80% जो ग्लोबल ऑडियंस है उसके साथ इंट्रोड्यूस हो जाएंगे। इसका मतलब ये था, उन्होंने बोला कि क्योंकि हर एक देश के लिए अलग-अलग चैनल के ऊपर ब्रॉडकास्टिंग होती है, लेकिन जब रॉ नेटफ्लिक्स के ऊपर आ जाएगी तो वो एकदम से अचानक से ही, क्योंकि जहाँ जहाँ पे नेटफ्लिक्स है वहाँ वहाँ पर फिर मंडे नाइट रॉ आएगी। और उन्होंने बोला धीरे धीरे 100% वो इंटरनेशनली ग्लोबली नेटफ्लिक्स के ऊपर ही मंडे नाइट रॉ को ऊपर मंडे नाइट रॉ को लेके जाएंगे। अब आपको पता है इंडिया में भी नेटफ्लिक्स है, लेकिन फिलहाल हम डब्ल्यू डब्ल्यू के शोज़ देखते हैं सोनी प्लेटफॉर्म के ऊपर, और अगर रॉ इंटरनेशनली 100% जा रही है नेटफ्लिक्स के ऊपर तो इसका मतलब मंडे नाइट रॉ भी नेटफ्लिक्स के ऊपर। जो आप मेरे से पूछ रहे थे ना शुरू में भाई इससे हमको क्या फ़र्क पड़ेगा, उस टाइम में मेरे पास भी कोई जवाब नहीं था, लेकिन अब ट्रिपल एच ने जो बात बोली उससे तो ऐसा ही लग रहा है भाई कि जो फ्यूचर में मंडे नाइट रॉ है वो हम इंडिया में भी नेटफ्लिक्स में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अभी देखो इनकी डील हर किसी देश के साथ अलग होती है, तो मैं थोड़ा सा भी इस पर कंफ्यूज हूँ, लेकिन जो ट्रिपल एच ने स्टेटमेंट बोली है उसको अगर बोले तो वो 100% इसको नेटफ्लिक्स के ऊपर लेके जाने की बात कर रहे हैं। तो अब देखते हैं भाई क्या होता है मस्त यहाँ पे। और भाई आज काफ़ी टाइम बाद वीडियो बनाई है तो मेरे को भी थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, और थोड़ी लंबी वीडियो भी बन गई तो ये और अच्छी बात है। तो और आपका जो सपोर्ट भी था कल वाली वीडियो में उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद भाई। तो इस वीडियो को भी लाइक कर देना, बाकी जो कमेंट करना चाहो आप कर सकते हो, और तब तक लेते रहो ज़िंदगी के मज़े।